इस वीडियो में कभर करेंगे महराजा या दवेंदरा सिंग इंटरनेसल क्रिकट स्टेडियम चंडीगर का फुल डीटेल पिच रिपोर्ट कैसी रहीगी यहांगी पिच क्या बैट्समन को हेल्प मिले के या फिर बॉलर्स को बॉलर्स में क्या फास्ट बॉलर अच्छा करें जो भी आपके डाउट्स होंगे पिच रिपोर्ट से रिलेटेड इस वीडियो को देखने के बाद सब कुछ बिलकुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा स्टार्ट करते हैं पिच रिपोर्ट से फ्रेस पिच का इस मैच के अंदर इस्तमाल किया जाएगा पिच की बिहेविर की बात करें नूट्रल और बैलेंस्ट बिकेट यहां का रहता है बलेबाज और गेनबास दोनों को पिच से बराबर की मदद मिलती है आज से पहले एक बार भी यहां पर IPL का मैच नहीं खेला गया यह फॉस्ट मैच IPL का खेला जाएगा इस वेनु पे इस से पहले स्यद मुस्ताकली T20 Trophy 2023 के टोटल 9 मैचेस खेले गये थे जहां पर पेसर्स गिनबास ने काफी जदा डॉमिनेट किया था इस पेसली प्रेंट्स बता तो फॉ बले बास यहां पर असान रहता है लेकिन जैसे जैसे गेम आगी के तरह प्रोग्रेस करता है पीच स्लोडाउन होता है और बाद में बले बास ही करना यहां पर डिफिकल्ट होता है इनिशिल स्विंग और मुमेंट देखने को मिलेगा पेसर्स गिनबास को क्योंकि यहां प ट्रोफी 2023 के अंदर बट सेकंड इनिंग्स के अंदर जब इस लोडाउन हो रहा था तो वहाँ पर इस पिनर्स के इंद बास ने काफ़ी अच्छा बिकट निकाले हैं और अगर ड्यू नहीं आता है तो सेकंड इनिंग्स में जो भी टीम बोलिंग करती है उनकी आप एक एक्स इस्ट्रा फास्ट बुलर पिक करकर चलोएगा और जो टीम पहले बैटिंग करेगी उनके फेवर में आप अपनी कॉंबिनेशन क्रियेट कर सकते हो टॉस का रूल इस मैच में काफ़ी इंपोर्टन होगा मेरे कोर्डिंग क्योंकि 9 मैचेज खेले गए थे सेद मुस्ताकली T20 Trophy 2023 के अंदर जिसके अंदर 7 मैच पहले बले बाजी करने वाली टीम जीती है और सिर्फ 2 मैच यहाँ पर चेज करने वाली टीम जीती है तो ओबर लगर में बात करूँ तो क्वालिटी बैट्समन जो रुपकर टिक कर बले बाजी करे डेफिनिटली हाँ पर आपको स्कोर का कंपेर्जन करें आप किलिरली यहाँ पर देख सकते हो फॉस्ट इनिंग में जो भी टीम बले बाजी किये उन्हों अच्छा है स्कोर किया है और most of the matches के अंदर उस टीम को यहाँ पर जीत मिली है अगर आप पहले बैटिंग करते हो तो टार्गेट आप इजिली यहाँ प आपको अंतर देखने को मिलेगा पेसर के इन बास की बिकेट अकिंग अबिलिटी बहुत ज़्यादा थी लगबग उनको 15 बोल लगते थे एक बिकेट निकालने के लिए वहीं इस्पीनर्स को पर 25 बोल डालना पड़ता था एक बिकेट निकालने के लिए टोटल बिकेट से सेद मुस्ताकली टीटीनी ट्रोफी 2023, फास्ट बोलर को मिले 79 बिकेट, इस्पीनर्स को वनली मिले 29 बिकेट, रंस पर उबर की बात करें तो प्रती उबर रंस अबर बने 7.50 जो की लगबग आपका 150 के राउंड एबरेस फॉस्ट इनिंग स्को रहा कर निकल करके आता है, पेस वर्सेस इस्पीन के बात करूँ, जो टोटल 9 मैचेस खेले गए हैं, सेद मुस्ताकली टीटीन ट्रोफी 2023 के अंदर, इन 9 मैचेस के अंदर 79 बिकेट मिले फास्ट बोलर को, एड वनली 29 बिकेट मिले यहाँ पर इस्पीनर्स को, तो लगबग यहाँ पर डबल से भी ज जाता बिकेट निकाले हैं, एस कंपेर टो सेकंड इनिंग, वहीं इस स्पीनर्स के अगर आप देखोगे, तो उन्होंने सेकंड इनिंग में जाता बिकेट निकाले हैं, एस कंपेर टो फॉस्ट इनिंग, राइट आम फास्ट बोलर को 56 बिकेट मिले, लेट आम फास्ट बो को एंड 5 विकेट्स भी ले थे इस पीनस को तो यहाँ पर भी आप लोग देखलो डबल विकेट्स पेसे निकाले इस पीनस के कमपेरजन में हाइस्ट स्कोर यहाँ पर जमु इंड कास्मीर की टीम बने 238 लोइस्ट स्कोर हाँ पर मेगालिया की टीम बने 53 इसकोरिंग पैटर्न की बात करें जो टोटल यहाँ पर 23 मैचस खेले गए T20 के अंदर इसकी आप पैटर्न देख सकते हो 150 से नीचे 13 टैम स्कोर बने 150 तो 170 की ब